Brought to you by Technosport.
Spirit तो वही है जो मैदान में उतरे। Technosport, sport your spirit.
Indian hockey team ने Paris Olympics में bronze medal जीतकर इंडियन फैंस को खुश कर दिया है। मेडल टेली में अब हमारे नाम चार bronze हो गए हैं, तीन शूटिंग से आए और अब एक hockey टीम लेकर आ गई है। लगातार दूसरी बार इन्होंने मेडल जीता है। बावन साल के बाद ऐसा हुआ है कि लगातार दूसरी बार Indian hockey team ने मेडल जीते हैं। बहुत सारी बधाइयाँ दी जा रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर क्रिकेटर्स तक ने बहुत सारे ट्वीट्स किए। क्या किए ये जानते हैं।
हाँ, बहुत सारे ट्वीट्स आए हैं। PM Modi से शुरू करेंगे क्योंकि भाई प्रधान सेवक हैं देश के। तो उन्होंने ट्वीट किया था कि एक ऐसी उपलब्धि जो आने वाली जनरेशन जिसका जश्न मनाएंगी, Indian hockey team जो है बहुत चमकी Olympics में अपने घर लेकर आ रही है bronze medal, और ये बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि ये उनका लगातार दूसरा bronze medal है Olympics में। उनकी जो सक्सेस है वो स्किल्स, प्रिजर्वेंस और टीम स्पिरिट की जीत है। उन्होंने बहुत सारी आ, बहुत सारा लचीलापन दिखाया और उन सबको, सारे प्लेयर्स को बधाई। हर इंडियन फ़ैन का hockey के साथ इमोशनल कनेक्ट है और ये अकम्पलिशमेंट, ये जो उपलब्धि है वो इस स्पोर्ट को लोगों में और ज़्यादा पॉपुलर करेगी, हमारे जो देश का यूथ है उसमें और पॉपुलर करेगी। इसके अलावा
इनके अलावा मोदी जी ने बात भी करी थी फ़ोन पे प्लेयर्स के साथ, ये भी आपको बता दें, उनको बधाई दी है फ़ोन पे बात करके, जो कि जनरली करते हैं वो अक्सर जब भी ओलंपिक मेडल जीता जाता है। मनु भाकर को कॉल किया था, स्वप्निल कुसाले को फ़ोन किया गया था, सरबजोत से बात की गई थी और अब इंडियन टीम से बात की गई है, hockey टीम से।
हाँ, और ये बड़ी अच्छी बात है, आप प्लेयर से टच में रहें। गौतम गंभीर इंडियन क्रिकेट टीम के मौजूदा हेड कोच हैं, उन्होंने लिखा कि hockey एक इमोशन है, जय हिंद। चैंपियन श्रीजेश को परफेक्ट फेयरवेल था ये, ब्रिलियंट bronze. गंभीर के क्या, गंभीर की हेड कोच के रूप में शुरुआत अच्छी नहीं है वैसे, बाय the way. Viren Rasquinha कमाल के प्लेयर रहे थे, ओलंपियन भी हैं, एथेंस में खेले थे, ये अब आजकल ओ जी क्यू चलाते हैं। इन्होंने ट्वीट किया था यस, बहुत ये तो खुद पर्सनल है इनका क्योंकि ये hockey खेले भी हैं, तो भारत का लगातार दूसरा ओलंपिक मेडल बहुत बड़ा बूस्ट होगा hockey के लिए India में। इन्होंने ये भी कहा कि मतलब मेरा दिल तो अंत में रुक ही गया था क्योंकि जैसा India वर्सेस जर्मनी मैच हुआ था टोक्यो में bronze वाला, वैसा ही कुछ हुआ लास्ट मोमेंट में, हम तकरीबन कंसीड कर देते तो फिर मैच चला जाता पेनल्टीज़ में। उम्मीद करता हूँ कि ये मिलियन किड्स को, लाखों बच्चों को इंस्पायर करेगा कि वो hockey खेलें। मैं hockey से प्यार करता हूँ, ऐसा रस्क्वीनिया ने ट्वीट किया। राजस्थान रॉयल्स हमेशा ये लोग कुछ ना कुछ करते रहते हैं। इन्होंने श्रीजेश की दो तस्वीरें शेयर की, पहला जिसमें वो गोल पोस्ट को दंडवत प्रणाम कर रहे थे, दूसरा जो बाहें फैला के खड़े हुए थे। इस पर इन्होंने जो बनाया था मैं चाहूँगा आलोक दिखा दे यार, ये मेरा देश है, और मैं यहाँ का पी आर श्रीजेश।
ये फोटो काफ़ी काफ़ी वायरल हुई है। आ, टोक्यो में हमने देखा था गोल पोस्ट पे चढ़ के बैठ गए थे, इस बार भी वैसा किया, लेकिन दोनों Olympics में जब दोनों में bronze जीता, दोनों में गोल पोस्ट की तरफ दंडवत प्रणाम जरूर किया है श्रीजेश ने।
हाँ, क्योंकि श्रीजेश के लिए तो आपके लिए hockey होता होगा बहुत बड़े एरिया का गेम, उनके लिए तो जो है वो उनका सर्कल है, उनका गोल पोस्ट है, तो उनको गोल पोस्ट नहीं बनाया था, आलस के चलते वो जाके गोल पोस्ट में पहली बार खड़े हुए थे।
सारी कहानी मत बताइए।
तो आलस के चलते वो जाके खड़े हुए थे और इस आलस ने हमको अगर दो bronze मेडल्स दिला दिए तो मुझे लगता है कि ये दुनिया के सबसे बेस्ट आलसी इंसान होंगे। हाँ, Amit Shah जो हैं हमारे आ, यूनियन होम मिनिस्टर, इन्होंने भी ट्वीट किया, इन्होंने बताया कि क्या कमाल की इच्छा शक्ति दिखाई, क्या कमाल की ताकत दिखाई। बहुत सारी बधाई हमारी hockey टीम को bronze medal जीतने के लिए। आपकी जो पावर पैक परफॉर्मेंस थी और कमाल की स्पोर्ट्समैनशिप थी, वो स्पोर्ट के लिए एक नया उत्साह पैदा करेगी और आपकी जो अचीवमेंट है, इन्होंने इसने तिरंगे का गर्व बढ़ा दिया है। hockey India को टैग भी करा इन्होंने। और colonel Rajyavardhan Singh Rathore Athens Olympic के silver medallist, cabinet minister Rajasthan के एमएलए, एमपी भी रह चुके हैं, स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी थे एक टाइम में, तब मेरी इनसे रेगुलर बात भी होती थी। खैर ब्रेक कर लेता हूँ। इन्होंने एक ट्वीट किया, मैसिव लगातार दूसरा ओलंपिक bronze India के लिए hockey में, मेरा दिल, मेरा हृदय जो है वो गर्व से फूल रहा है और मैं बहुत ज़्यादा सलाम करना चाहता हूँ श्रीजेश को, क्योंकि उन्होंने इस चैप्टर को जिस तरीके से, जिस स्टाइल में ख़त्म किया, आपको आपके भविष्य के लिए बहुत सारी बधाई श्रीजेश द hockey India. इसके अलावा रवि शास्त्री हमारे फॉर्मर हेड कोच, इनका भी आया है ट्वीट, मतलब इनका कहना है कि भाई साहब सारा कुछ आप डिज़र्व करते थे, जिस तरीके की hockey आपने खेली इस Olympics में वो मैंने पिछले पंद्रह बीस सालों में नहीं देखी थी। जो सबसे अलग मुझे दिखा वो इनकी फिटनेस और जो स्पीड थी जिससे इन्होंने मूव किया मैदान के अंदर, ये पॉजिटिव पॉइंट मुझे लगता है हर किसी ने नोटिस करा होगा। फिटनेस बड़ी अच्छी थी हमारे प्लेयर्स की इस बार। एक टीम गोल्ड मेडल के काबिल थी, हालांकि bronze medal लेके आ रही, ठीक है कुछ गलतियां होंगी, रोहिदास होते तो गोल्ड भी आ सकता था। हर्षा भोगले मशहूर क्रिकेट कमेंटेटर, उन्होंने कहा कि इस हफ्ते बहुत बार हमारा दिल टूटा, लेकिन खुशी खूबसूरत होती है। Indian hockey ने हमको बहुत सारे हार्ट ब्रेक्स भी दिलाए पास्ट में, क्योंकि लगातार एक पैच आया था जब हम Olympics से लगातार नाकाम हो रहे थे या क्वालिफाई भी नहीं कर पा रहे थे, तो हमने हमको डर लगा और हमको थोड़ा डर भी लगा था, लेकिन अब ये जा चुका और अब दो मेडल्स हैं और आगे का जो रास्ता है वो मज़ेदार लग रहा है। Anil Kumble former head coach, कमाल के लेजेंडरी स्पिनर, 619 टेस्ट विकेट्स, इन्होंने कहा कि इससे बेहतर तरीका नहीं हो सकता था एक कमाल के करियर को ख़त्म करने का। बहुत बहुत बधाई हो श्रीजेश, आपने लगातार दूसरा ओलंपिक bronze जीता, आपका जो योगदान रहा है भारतीय hockey में वो कमाल का रहा है। आपकी स्किल्स और कमिटमेंट ने बहुत सारे एथलीट्स को इंस्पायर किया है। बहुत सारी बधाई आपको और हैप्पी रिटायरमेंट।
श्रीजेश के लिए भी बड़ा दिन था आज क्योंकि वो रिटायर हुए हैं। नवीन पटनायक, Indian hockey की आप बात करेंगे रिसेंट टाइम में तो नवीन पटनायक की बिना ये पूरी नहीं हो सकती। नवीन बाबू ना होते तो मुझे नहीं लगता कि आप हमारी hockey टीम यहाँ पर होती। इन्होंने ट्वीट किया, दो ट्वीट्स किए। पहले मैं hockey टीम को बधाई दी कि बहुत सारी, बहुत ऐतिहासिक और बहुत बहुत खास मोमेंट है ये भारत के लिए। hockey, Indian hockey team को बधाई हो लगातार दूसरा bronze जीतने की। बहुत सारे डिकेट्स के बाद ये काम हुआ है। भारतीय टीम का जो ऐतिहासिक मेडल आ रहा है पेरिस से, उसने हर भारतीय के दिल को गर्व से फुला दिया है। It is also deeply emotional moment, बहुत भावुक पल भी है मेरे लिए पर्सनली। जाहिर तौर पे भाई आपने इतने एफर्ट डाले, आपने इतना कुछ hockey को दिया, तो उम्मीद करता हूँ कि ये हमारी hockey के अच्छे दिन को वापस लाएगा और बहुत सारे आ, देश को खिताब मिलेंगे। बेस्ट विशेज।
हम कहाँ ही सुनते हैं सूरज कि hockey टीम के मैचेस हो रहे हो और वो उड़ीसा से बाहर कहीं हो रहे हो, बहुत कम, मतलब मुझे याद नहीं है।
हाँ, क्योंकि जो फैसिलिटीज ओडिशा में एक ज़माना था जब दिल्ली के शिवाजी स्टेडियम में बहुत सारे मैच होते थे, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम आपकी राजधानी में, लेकिन ओडिशा ने जो सुविधाएं दे रखी हैं, जिस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया है, जो फैसिलिटीज़ दे रही है, वो कमाल की काबिल तारीफ़ है। और Kalinga stadium state of the art facility, भाई कमाल की जगह है। नवीन बाबू ने अगला ट्वीट किया कि सारे hockey लवर्स जो है वो गोल पोस्ट के कस्टोडियन को मिस करेंगे क्योंकि श्रीजेश ने अब इस गेम को अलविदा कह दिया एक कमाल के करियर के बाद। आप अभेद्य दीवार थे भारतीय hockey टीम के और आपका जो कंट्रीब्यूशन था Indian hockey के लिए वो हमेशा हमेशा आ, उसकी खुशी मनाई जाएगी, याद रखा जाएगा। ग्राहम रीड भाई साहब Indian hockey team के कोच रहे थे, चीफ कोच थे और इनका कहना है कि hockey से बड़ा प्यार करते हैं।
इन्हीं के टाइम पे हमने टोक्यो में मेडल जीता था।
हाँ, लेकिन ठीक है, इनके कार्यकाल पे बहुत सारी बातें हैं, लेकिन ये जो मेडल ये जिता के गए थे उसको आज कंटिन्यू रखा गया, तो ये आ, बड़ी अच्छी बात है। इनको बधाई, इनको भी बधाई बहुत सारी, इन्होंने भारत को बधाई दी है, बधाई हो टीम। आप जो है अपनी अचीवमेंट्स पे बहुत सारा गर्व कर सकते हैं। मुझे पता है कि आपने कितनी कड़ी मेहनत की, कितने सारी कुर्बानियाँ दी, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जो है हर भारतीय के दिलों में वो जगह हासिल करते करेंगे जो आप डिज़र्व करते हैं। तो इतने रिएक्शन तो इतने आए कि आप देखेंगे मिलियंस ट्वीट हुए हैं, लेकिन ये कुछ चुनिंदा रिएक्शन थे जो हमको लगे कि आप तक पहुँचने चाहिए। और बाकी hockey टीम को बधाई, आप सभी को बधाई कि लगातार दूसरा bronze medal आया है।
इस बीच मैं जब आ, सूरज को रोक रही थी कि सब अभी बता देंगे कि श्रीजेश के बारे में जब आप बता रहे थे कि आलसी थे और कि आसान लग रहा है एक जगह खड़े होना है तो भागना दौड़ना नहीं पड़ेगा जैसे बाकी प्लेयर्स को, डिफेंडर्स को, फॉरवर्ड्स को पड़ता है, ये काम नहीं करना पड़ेगा, इसलिए मैं गोलकीपर बन जाता हूँ। तो ये सारी बातें, उनकी पूरी कहानी आपको Lallantop पे, Lallantop स्पोर्ट्स पे मिल जाएगी। श्रीजेश के बारे में सब कुछ आप वो वीडियो देखिएगा, हमको बताइएगा कमेंट्स में। और Indian hockey team जो जीती है इसके बारे में भी हमको कमेंट्स करके बताइए कि आपको कैसा लगा। Paris Olympics की पूरी कवरेज आपको Lallantop, Lallantop स्पोर्ट्स पे मिलती रहेगी। शुक्रिया।